ओनर शाओशी का आइडिया देख के हैरान हो गई थी। मतलब उसे अगर फैंग को एक्साइटेड करना ही था तो चेयर से क्यों? वो तो शाओशी को उसके प्यार में परवाने की आइडिया देती है। वो कहती है अगर फैंग उसके प्यार में पड़ जाए और उससे शादी कर ले तब तो बहुत बड़ी बात होगी। शुभू को ओनर की बातें कुछ समझ में नहीं आती। शौशी कहती है वो अभी यंग है ना, तो उसे अभी ये सब कुछ समझ में नहीं आएगा। उसे बस फैंग को उसके प्यार में पड़वाना है और वो जल्द ही पड़ भी जाएगा उसके प्यार में, नहीं तो फ्यूचर में वो उसे क्यों फोर्सफुली शादी करना चाहता। बाद में शुभू फैंग का पेमेंट सिस्टम चेक करके देखती है। अगले दिन फैंग ने होटल बुक किया था और वो भी दो लोगों के लिए। शौशी को लग रहा था उन दो लोगों में से कहीं एक लड़की तो नहीं होगी। अगले दिन वो दोनों भी होटल चले आते हैं और इस होटल में ज़्यादातर कपल्स ठहरते थे। वो दोनों फैंग को किसी से बात करते हुए सुनते हैं और ये भी सुनते हैं कि फैंग होटल वालों से प्राइवेट बाथरूम के बारे में बात कर रहा था। फैंग उन्हें नोटिस नहीं करता। फैंग के पीछे पीछे वो दोनों भी जाने लगते हैं और उनका सामना इस रोबोट के साथ होता है। उसे संभालने के लिए शुभू ही काफ़ी थी। शुभू रोबोट के सिस्टम को अपडेट करने लगती है और शौशी फैंग के लिए जाने लगती है। शौशी फैंग को ढूंढते हुए यहाँ आ जाती है। एक तरफ फैंग रिलैक्स कर रहा था और दूसरी तरफ शौशी सोच रही थी वो कैसे फैंग को अट्रैक्ट करेगी। फैंग को लग रहा था दूसरा पर्सन आ गया है तो वो उसे पूल के अंदर बुलाता है और उसे मसाज कर देने के लिए कहता है। शुरू में तो शौशी वाज लाइक, मैं इसको क्यों मसाज करके दूं, पर फैंग का बॉडी देख के उससे रहा भी नहीं जाता। वो उसे मज़े से मसाज देने लगती है और उसको मसाज करते वक्त ऐसा फील होने लगता है मतलब वो जैसे किसी रेशम से लपेटे हुए हो और उसको बहुत मज़ा आ रहा होता है। ऐसे में फैंग कहने लगता है वो दोनों तो कितनी बार एक साथ नहाए थे। शाओशी को लगता है वो शायद उस औरत के साथ बहुत टाइम से नहाते हुए आ रहा है। इसके बाद शाओशी को बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था उसको मसाज करके देने में, पर फिर भी वो दे रही थी। पर फैंग को वो मसाज बहुत ही कमज़ोर किस्म की लग रही थी। ये सुन के शाओशी को बहुत गुस्सा आ जाता है और वो उसका हाथ बहुत ही ज़ोर ज़ोर से दबाने लगती है। फैंग को बहुत दर्द होने लगता है तो वो अपनी आंखें खोलने जाता है और शाओशी जल्दी से पानी के अंदर डुबकी लगाती है। आंखें खोल के फैंग अपने आसपास किसी को भी नहीं देख पाता। वहाँ हमें पता चलता है फैंग के साथ जो दूसरा पर्सन आने वाला था वो उसका छोटा भाई था। शुभू उस रोबोट में जो अपग्रेड लाई थी उससे वो रोबोट नाचने लगा था। वहीं से फैंग ली भी गुजर रहा था तो उसकी नज़र उस रोबोट पे पड़ती है तो वो आगे आके देखने आता है। वो रोबोट बाकी सब कर रहा था पर जिसके लिए उसे रखा गया था वही नहीं कर रहा था। ऐसे में शुभू बात कर उठती है तो फैंगली उसकी तरफ देखता है और देखते ही पहचान जाता है कि वो उसे पहले भी मिल चुका था एयरपोर्ट में, पर शुभू को उसके बारे में कुछ याद नहीं था, इसलिए वो उसे स्कैन करके देखने जाती है और उसे पता चलता है वो और कोई नहीं फैंग का छोटा भाई था। मतलब वो फैंग से ही मिलने आया था, इसीलिए उसको शाओशी के लिए थोड़ा और वक्त चाहिए था, इसीलिए वो फैंगली को बिजी करके रखती है। फैंगली उससे बार बार पूछता है कि वो पिछली बार गायब क्यों हो गई थी, पर शुभू को उसके बातों पे ज़रा सा भी गौर नहीं था, वो बस अपनी ही करती जा रही थी। फैंगली को तब पागल सा लग रहा था। अब शौशी भला कब तक अपना सांस रोक के रखती, बाहर तो उसे आना ही होता। फैंग जब उससे पूछता है कि वो यहाँ क्या कर रही थी, तब शौशी कहती है उसी ने तो कहा था उसे अंदर आने के लिए। फैंग जल्दी से अपना टॉवल पहन के वहाँ से जाने लगता है, पर शौशी उसे जाने नहीं देती। शौशी उसे बहुत कॉन्फिडेंस के साथ कहती है वो बहुत जल्द ही उससे पागलों की तरह प्यार करने लगेगा। एक तरफ शौशी थी जो फैंग से चिपकने की कोशिश कर रही थी और दूसरी तरफ फैंग था जो उसे दूर हटाने की कोशिश कर रहा था। शौशी भी उसका टॉवल रख लेती है, फिर तो दोनों में टॉवल को लेके खींचातानी होने लगती है। ऐसे में फैंगली चला आता है और अपने बड़े भाई को ऐसे एक लड़की के साथ देख के गलत टाइम पे आ जाने की वजह से माफ़ी मांगने लगता है और वो शुभू से भी माफ़ी मंगवाता है और फिर वो शुभू को लेके वहाँ से चला जाता है। उनके जाने के बाद शौशी फिर से फैंग को छूने जाती है, पर फैंग उस पर चिल्ला उठता है और कहता है वो उसे फिर से कभी नहीं देखना चाहता और वो क्या कह रही थी कि वो उसके प्यार में पागल हो जाएगा तो ऐसा कभी नहीं होगा, वो उसके जैसी लड़की से कभी प्यार नहीं कर सकता। शौशी भी बहुत कॉन्फिडेंस के साथ कहती है एक ना एक दिन तो उसे उसके प्यार में पड़ना ही पड़ेगा, पर वो जो आज उस पर चिल्लाया ना इसके लिए वो रिग्रेट फील करेगा। शाओशी गुस्से में फैंग का टॉवल लेके ही जाने लगती है। फैंग उसे पीछे से बार बार बुलाने लगता है तो शाओशी को लगता है वो अभी से रिग्रेट फील कर रहा है, तो वो हंस के आने लगती है। <laughs> तब फैंग उसे उसका टॉवल मांगता है, तब वो गुस्सा होके टॉवल को पास ही फेंक के चली जाती है। शाओशी बहुत अपसेट थी प्लान फेल होने की वजह से, पर शुभू उसे दिलासा देके कहती है कम से कम उन्हें ये तो पता चलाना कि फैंग के साथ कोई लड़की नहीं आई थी। शाओशी कहती है इस तरह के होटल में किसी लड़की के साथ ना आके एक लड़के के साथ आना ये तो और भी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड मैटर हो गई। शुभू को भी उसकी बातें सही लगती है। फैंगली अपने मॉम से भी ज़्यादा अपने सौतेले भाई पे ज़्यादा भरोसा करता था, उसे ज़्यादा प्यार करता था। उसे पता था उसका जो पेंटर बनने का सपना था वो सिर्फ और सिर्फ फैंग ही पूरा कर सकता था। उसका मॉम उसे लेके जो सपना देखती थी उसके विदेश जाके पढ़ना, उसके हाथों से बचने के लिए वो फैंग से रिक्वेस्ट करने लगता है। फैंग को भी पता था उसकी सौतेली माँ उससे कितनी ज़्यादा नफरत करती थी, फिर भी वो अपने सौतेले भाई से बहुत ज़्यादा प्यार करता था। फै-, फैंगली के बोलने से पहले ही उसने उसके लिए सारा बंदोबस्त कर लिया था। फैंगली इतना ज़्यादा खुश था कि वो फैंग को इस तरह से किस करने लगता है, पर इन्हें तो ये वाला सीन कुछ और ही लगता है। शाओशी को लगता है फैंग उसे भला कैसे पसंद करता अगर उसे लड़कियां पसंद ही ना हो, उसे अगर लड़का पसंद हो। पर फिर भी उनके काम को अंजाम देने के लिए फिलहाल तो फैंगली को उनके रास्ते से हटाना ज़रूरी था। शिबू कहती है उसे चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, वो बस अपने काम पे फोकस करे और फैंगली को वो देख लेगी। अगले दिन फैंगली जब ब्रेकफास्ट के लिए नीचे आता है तब शुभू उसके पास जाके खड़ी हो जाती है और उसके साथ ऐसे बिहेव करती है मानो जैसे वो उसके साथ कोइंसिडेंटली मिल गई हो। वो फैंगली को अपने साथ ले जाती है ताकि शौशी को अपना काम करने का मौका मिल सके। पर शौशी जब फैंग के पास जाके बैठती है तब फैंग वहाँ से उठ के चला जाता है। बाद में वो फैंग के पीछे पीछे यहाँ भी चली आती है और फैंग के देखा देखी वो भी ट्रेडमिल पे चढ़ जाती है और फिर फैंग से ही देख लेती है कहाँ पे क्या करना है, तो वो भी स्पीड उतना ही रखती है। पर फैंग उसके ट्रेडमिल पे चढ़ने पर ही वो खुद अपना ट्रेडमिल रोक देता है और वहाँ से उतर के जाने से पहले वो शौशी का जो स्पीड था वो तीन गुना ज़्यादा बढ़ा के चला जाता है। अब शौशी को तो चढ़ना आ गया था पर उसमें से उसमें से उतरते कैसे हैं वो उसे नहीं आता था। बाद में वो फिर से फैंग से बात करने आती है पर फैंग फिर से वहाँ से उठ के चला जाता है। अगर ऐसा ही चलता रहा तो शौशी भला कैसे हार्मोन्स कलेक्ट कर पाती। वहाँ ये दोनों तो जम के गेम खेल रहे थे। इनके बीच शर्त हुई थी जो हारेगा वो अपना एक सीक्रेट बताएगा। तो हर बार फैंगली हार रहा था और उसे अपनी सीक्रेट बतानी पड़ रही थी। वो अपना जो विदेश जाने वाली सीक्रेट थी वहाँ ना जाके वो यहाँ पे रह रहा था आर्टिस्ट बनने के लिए, पेंटर बनने के लिए, वो सब शुभू को बता देता है। वो फिर से एक राउंड खेलना चाहता था पर तभी वहाँ से शौशी गुजर रही थी तो वो इशारे से शुभू को अपने पास बुला लेती है। ये वाला प्लान भी फेल हो गया था, इसलिए शौशी अपना आखिरी दाव चलने वाली थी। मतलब वो फैंग को ज़बरदस्ती अपने जादू से प्यार में पड़वाने वाली थी। अगले सीन में हम देखते हैं फैंग के पीछे पीछे शौशी यहाँ भी आ जाती है और वो फैंग के चाम से फिर से मदहोश हो जाती है और फिर से उसे ख्याल आता है कि नहीं, उसे ऐसे भटकना नहीं चाहिए, उसका एक मिशन है। वो धीरे धीरे फैंग के पास आके अपनी पावर का इस्तेमाल करती है। उसका ये मैजिक फैंग को जाके छूती है। इसके साथ साथ सारे फूलों की कलियां खिल उठती है और पता नहीं ये क्या था, पॉपकॉर्न या नहीं, वो सब फूटने लगती है और चारों तरफ मतलब एक मैजिकल सीन होने लगता है। फैंग शौशी की तरफ देख के मुस्कुराता है तो शौशी भी उसकी तरफ आने लगती है और उसके सीने पे हाथ रख के कहती है फाइनली उसका काम शायद अब बन गया। शौशी को लगा था इस बार हार्मोन्स कलेक्ट हो जाएगी, पर ऐसा तो कुछ भी नहीं हो रहा था। वो कितनी कोशिश कर रही थी पर फैंग के अंदर से कोई हार्मोन्स नहीं निकल रहे थे।
हार्मोन्स निकलना तो दूर की बात थी, उसके जादू से तो फैंग पर कोई असर ही नहीं पड़ा था। एक तरफ फैंग उसे डांटते जा रहा था, उसे वार्न करते जा रहा था और दूसरी तरफ शौशी थी जो सोच रही थी उसके मैजिक से फैंग पर असर क्यों नहीं पड़ा। फैंग उसे कितना कुछ बोलता है, उसे शेमलेस बोल के चला भी जाता है, पर शौशी को उस पर कोई ध्यान नहीं था। वो बस सोच रही थी उसका मैजिक काम क्यों नहीं किया। वहाँ ये दोनों अभी तक गेम खेल रहे थे और हर बार की तरह शोभू इस बार भी जीत जाती है। तब फैंगली उससे पूछता है उसे क्या चाहिए। शुभू कहती है क्या वो उसके साथ डेट करना चाहेगा।